नमस्ते, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा ट्यूटोरियल रहने वाला है, हम एक्सेल में ऐसे फंक्शन को सीखने वाले हैं जो कि हर समय काम आते हैं। जैसा कि हम यहाँ पर फंक्शन के नेम को देखें, now, today, len, lower, upper, rand, rand between, इनको हम आज यूज़ करके देखने वाले हैं। इनका प्रयोग हम यहाँ पर करके देखेंगे। इसके लिए हमने ये शीट तैयार की हुई है। यहाँ पर आप इन फार्मूलों को बहुत ही आसान तरीके से सीखने वाले हैं। यह फार्मूले आपको अपनी एक्सेल शीट में ज़रूर प्रयोग करके देखने चाहिए। हम चलते हैं। Now function जो होता है इसे लगाने के लिए आप इक्वल को प्रेस करें, फिर आप यहाँ पर now N O W type करें, शिफ्ट के साथ ब्रैकेट ओपन करें और शिफ्ट के साथ ब्रैकेट यहाँ पर बंद करें। शिफ्ट के साथ ब्रैकेट बंद करने पर यह फंक्शन वर्क करता है। इस फंक्शन के अंदर आप देखते हैं कि यह जो कंप्यूटर में वर्तमान में डेट दिनांक चल रही होती है उसे यहाँ पर दिखाता है और साथ में इसके अंदर समय को भी दिखाया जाता है। इसी के जैसा फार्मूला हम देखते हैं टुडे, जो कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ दिनांक को ही दिखाता है, यह टाइम को हटा देता है। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं डेट हमें देखने को मिल चुकी है। लेंथ फार्मूला जो होता है यह लेंथ को निकालता है, काउंट करता है कि आपने यहाँ पर कंप्यूटर शब्द लिखा हुआ है, इसे प्रत्येक लेटर को ये गिनेगा, काउंट करेगा और यहाँ पर आपको संख्या निकाल के देगा। इसके लिए हमें इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करना होगा या आप अलग से भी लिख सकते हैं। इंटर करते हैं, यहाँ पर हमें बताया जा रहा है ये कितने लेटर से बना हुआ है। Lower फंक्शन जो होता है यह कैपिटल लेटर को स्मॉल लेटर में बदलने का कार्य करता है। इसके लिए हम Lower फंक्शन को यूज़ करते हैं और यहाँ पर जहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ है उसे उस एरियाज को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर हम इंटर करते हैं तो हमें कैपिटल लेटर से स्मॉल लेटर में इसने चेंज करके फंक्शन को दिया। अपर ऑप्शन जो होता है यह स्मॉल लेटर को कैपिटल लेटर के अंदर बदल कर देता है। इस तरह से हम इसे यूज़ कर सकते हैं कहीं पर अगर आवश्यकता लगे तो। Rand कमांड जो होता है यहाँ पर Rand का यूज़ है जीरो से लेकर जीरो के इक्वल टू में संख्या यह देता है और लेस देन वन के अंदर, यानी कि जीरो से लेकर एक के बीच की संख्याएं यह आपको शो करता है, जो कि दशमलव के अंदर यहाँ पर देखने को मिल जाती है। Rand फंक्शन एक तरह से रेंडमली यहाँ पे यूज़ हो रहा है, इसलिए प्रत्येक बार आप जब भी शीट पर वर्क करते हैं, रिफ्रेश होती है शीट, तो यह मान हमेशा बदलता ही रहता है। यहाँ पर हम Rand बिटवीन का यूज़ करें, इसके लिए आप कोई कंटेंट दे सकते हैं या फिर हम इस फॉर्मूले के अंदर ही कंटेंट को रखेंगे। Rand बिटवीन फॉर्मूले को यहाँ पर यूज़ किया जाएगा। इसमें बॉटम और टॉप संख्या यहाँ से आपसे पूछी जाती है। हम चाहते हैं कि संख्या पचास से लेकर सौ तक की संख्या यहाँ पर देखने को मिले, यानी बॉटम संख्या हम पचास ले रहे हैं, टॉप संख्या यहाँ पे सौ ले रहे हैं और यह इसके बीच की ही संख्याएं यहाँ पर शो करेगा। और यह संख्या ऐसी होगी जो कि शीट पर कभी भी आप रिफ्रेश करते हैं तो हमेशा बदलती रहेगी, ना तो यह सौ से ज़्यादा बताएगा और ना ही पचास से कम बताएगा। जैसा कि हम देख सकते हैं टाइम यहाँ पर अपडेट हो रहा है। जब भी यहाँ पर टाइम बढ़ेगा अपने आप अपडेट हो जाएगा और यह संख्याएं भी अपडेट हो जाएगी। तो इसी तरह से हम इन सेवन फार्मूलाज को यूज़ कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं। जब भी इनकी आवश्यकता लगे तो आप इन्हें बड़े ही आसानी से लगा सकते हैं। इसी तरह आप भी अपने कंप्यूटर पर इसे प्रैक्टिस करके ज़रूर देखिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।